अस्सलाम वालेकुम, welcome to SMART WORLD. मैं हूं आपकी होस्ट रमा चीमा। आज का टॉपिक मेरे लिए बड़ा इंटरेस्टिंग है। मेरा सात साल का बेटा है और वो बिल्कुल साइंस भी पढ़ रहा है और मैथ भी पढ़ रहा है, मगर आपको बताती चलूँ कि बच्चों का साइंस और मैथ से रिश्ता जोड़ना थोड़ा मुश्किल है, बिकॉज बच्चे ओवरवेलम हो जाते हैं क्योंकि एडल्ट्स डरते हैं और ओवरवेलम होते हैं। अगर फॉर्मेटिव ईयर्स में हम उनको तहकीक करना, सवाल पूछना सिखा दें तो उनकी ज़िंदगी आगे जाके बहुत आसान होगी। आपकी मुलाकात कर, कराती हूँ आज एक ऐसी ही इंसान शख्सियत से जो कि इस रियल में काम कर रही हैं। मेरे साथ तशरीफ़ रखती हैं लाला रुख, जो कि फाउंडर हैं एक साइंस एजुकेशन इदारे की। Welcome to the show Lala Rukh.
Thank you so much Rama for inviting me.
इससे पहले कि आपसे गुफ्तगू की जाए, देखते हैं एक छोटा सा पैकेज।
साइंसी तरक्की ने बच्चों में मुनफरिद सलाहियतों को उभारने में कलीदी किरदार अदा किया है। साइंसी तरक्की के बायस बच्चों में जहां ना सिर्फ नज़्म ज़ब्त बेहतर हुआ है, वहीं उनमें मुशाहिदे की बुनियाद पर अपनी राय तश्कील देने और जुर्रत व हौसले जैसी खूबियां भी पैदा हुई हैं। बच्चे देखकर फौरी सीखने का हुनर जानते हैं। इसी हवाले से उनके आसपास का माहौल ख़ास अहमियत का हामिल होता है। बच्चे खेल के ज़रिए सीखते हैं, जिसकी अहमियत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। लिहाजा माहौल की हम आहंगी बच्चों की जिस्मानी और फ़िक्री नशोनुमा में मुआविन साबित होती है।
जैसे कि आपने पैकेज देखा कि साइंस जो है किस तरह बच्चों की नशोनुमा में इम्पोर्टेंट किरदार अदा कर रही है। अब बात करेंगे आपसे लाला रुख। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि हम क्या साइंस से घबराते नहीं हैं, क्या कतराते नहीं हैं, और पाकिस्तान में इस पे कितने बच्चे या स्टूडेंट्स हैं वो इंटरेस्ट ले रहे हैं?
ये बात काफ़ी हद तक दुरुस्त है, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो हैं उनका साइंस के साथ जो रिश्ता है वो बड़ा पेचीदा है। ज़्यादातर लोगों को लगता है कि साइंस जो है वो किताबों तक महदूद है, सिर्फ क्लासरूम या टीचर ने जो बात कह दी बस वहाँ तक साइंस महदूद है, और इसमें उनका कसूर नहीं है। साइंस जिस तरह से हमारी ज़िंदगी का हिस्सा रही है बचपन से ही, शुरू में ही you know इतनी डरावनी बना दी जाती है, इतनी कॉम्प्लिकेटेड, इतनी पेचीदा बना दी जाती है।
फिल्मों में तुम्हें कैरेक्टर्स याद है क्या होते थे कि मतलब if you weren't Einstein looking like, वो भी आई मीन उनकी शक्ल बिल्कुल ठीक थी, ऐसी कोई बात नहीं है, बट एक खास लैब कोट और बिखरे हुए बाल हैं तो आप साइंटिस्ट हैं।
तो वो एक स्टीरियोटाइप है कि अच्छा इस तरह के लोग जो हैं वो साइंसदान होते हैं, लेकिन आप भी साइंस को इस्तेमाल करती हैं अपनी डेली लाइफ में। आपके किचन में अगर कहीं पानी हो रहा है। हाँ, कहीं बेकिंग सोडा जब आप इस्तेमाल करती हैं बेकिंग के लिए, या आपको लग रहा है कि भाई कोई नल है उसमें पानी नहीं आ रहा है and you trying to fix it, या आप लाइट बल्ब अपने घर में फिक्स कर रही हैं, या बे-, बेशक अंडा ही उबाल रही हैं, वहाँ पे भी साइंस इस्तेमाल हो रही है, सिर्फ उसकी अवेयरनेस नहीं।
क्योंकि खास टेम्परेचर पे खास मिनट्स पे वो अंडा उबल रहा है, तो that is science.
बिल्कुल। और कुछ लोग होते हैं जो अपने अंडे के बारे में बड़े पर्टिकुलर होते हैं कि जी हाफ बॉयल होना चाहिए, इतना होना चाहिए, और अगर आप टाइम मेजर कर रहे हैं और देख रहे हैं कि अंडा कैसे उबल रहा है, उसकी जो वो लिक्विड वाला पार्ट है, वो सारा जो अंदर लिक्विड गुई चीज़ें हैं वो कैसे सॉलिड बन रही हैं, तो इस सब के पीछे साइंस है।
मगर मेरा ख्याल है कि हम डे टू डे जब अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं ना, तो हम इन चीज़ों के बारे में ध्यान नहीं देते और हमें लगता है साइंस बिल्कुल और ही कोई चीज़ है, और हम ओवरवेल्म भी होते हैं, डर भी जाते हैं कि शायद हमें इसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी।
बिल्कुल। तो हम इसके लिए एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं जिसे हम कहते हैं साइंस की जमा पूंजी, साइंस कैपिटल। ये अभी एक नई तहकीक है जो इंग्लैंड में हो रही है, ये पता लगाने के लिए कि किसी इंसान की साइंस की जमा पूंजी कितनी है, ज़्यादा है कि कम है। और नहीं, तो ये सिर्फ नॉलेज नहीं है, इसमें ये बड़ा अच्छा सवाल है आपका, इसमें नॉलेज के अलावा और भी कुछ चीज़ें आती हैं, जैसे कि आपका रवैया क्या है साइंस की तरफ।
यानी कि मेरी नॉलेज कितनी है। ओके।
आप क्या समझते हैं कि भाई साइंस थोड़ी फ्रॉड सी होती है, साइंस दिलचस्प होती है, साइंस मुश्किल होती है। आप साइंस में किस किस को जानते हैं जो साइंस को इस्तेमाल करते हैं, आप साइंस के बारे में क्या सोचते हैं, साइंस आप के बारे में आप कोई गुफ्तगू करते हैं, और ये आपकी जो जमा पूंजी है ये बचपन से बनना शुरू हो जाती है। और रिसर्च ये बताती है कि जिन बच्चों की, टीनेजर्स की ख़ास तौर पे साइंस की जमा पूंजी कम होती है, they are less likely to continue um, to pursue science, you know, after 16 years of age, कि वो आगे जाके स्टेम के करियर्स नहीं अपनाते। स्टेम
मगर इसमें एक और बात भी तो है, ठीक है घर से माहौल नहीं मिला आपको, मगर क्या उस्ताद का एक जो रोल होता है कि वो इन्वोक करे आपका इंटरेस्ट साइंस में, क्या वो भी ज़रूरी नहीं है? क्योंकि आप एक ऐसे इदारे से ताल्लुक़ रखती हैं जो एजुकेशन के साथ मुंसलिक है।
वो बहुत ज़रूरी। बिल्कुल। um, तो ये बड़ी एक होलिस्टिक अप्रोच है जो हमें साइंस की जमा पूंजी बताती है कि आपने बिल्कुल ठीक कहा कि माँ बाप का रवैया, घर में क्या हो रहा है, और उस्ताद। उस्ताद का तो एक बहुत ही अहम किरदार है, क्योंकि बच्चे जो हैं वो एक बहुत ज़्यादा अपना दिन का हिस्सा स्कूल के अंदर गुजारते हैं, और अगर स्कूल में क्लासरूम के एनवायरनमेंट में ये स्टीरियोटाइप बार बार रीइंफोर्स हो रहा है कि साइंसदान शायद सिर्फ लड़के होते हैं या मर्द होते हैं, या वो ख़ास किस्म के बड़े इंटेलिजेंट लोग हैं, जो ख़ास किस्म के लोग हैं वही साइंस कर सकते हैं, तो फिर इसका मतलब है हाई आईक्यू वाले, तो फिर
हाई आईक्यू वाले, मीडिया भी वैसे ये परपेचुएट करता है कि नहीं वो उनका पता नहीं कितना आईक्यू था, इतना आईक्यू तो कभी किसी इंसान का रहा नहीं और वो फिर साइंस में जा रही हैं, तो हम जैसे लोग डर जाते हैं, अच्छा पता नहीं कितना हाई आईक्यू चाहिए।
या ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं और ममालिक में भी।
वर्ल्ड वाइड भी। अपने इदारे के बारे में बताइए कि आपको बनाते हुए अपना इदारा किस चीज़ ने मुतासर किया?
मुझे मुतासर किया जो काम पाकिस्तान से बाहर हो रहा था, क्योंकि मैं तकरीबन 12 साल से इस फील्ड में हूँ, साइंस कम्युनिकेशन और साइंस एजुकेशन। और पाकिस्तान आने से पहले मैं एक इदारे में काम कर रही थी जो तकरीबन I think 180 years old museum है, साइंस म्यूज़ियम लंदन। और उससे पहले मैं नॉर्वे में एक सोशल एंटरप्राइज़ में काम कर रही थी, उसका नाम थोड़ा मुश्किल है, फ़श्किर फ़ाब्रिकन। और वो ये करते हैं <laughs> हाँ जी, तो उनका भी ये मकसद है कि नॉर्वे में भी ये बहुत बड़ा मसला है कि यंग बच्चे जो हैं वो साइंस को चूज़ नहीं करते।
पश्तो की तरह साउंड कर रहा है।
तो हम वहाँ पे ये काम कर रहे थे कि किस तरह वहाँ के जो यंग बच्चे हैं उनके लिए साइंस दिलचस्प बनाई जाए, और इसी काम ने मुझे मुतासर किया। I wanted to start something, build something of my own. तो हमने जो पहली वर्कशॉप करवाई वो गैराज स्कूल में करवाई, कराची में। ये स्कूल बड़ा स्पेशल है क्योंकि नीलम कॉलोनी में है, अंडर प्रिविलेज्ड कम्युनिटीज़ को केटर करता है और ख़ास तौर पे वहाँ हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन कम्युनिटी रहती है। तो वहाँ पे बिल्कुल, तो वहाँ हमने पहली वर्कशॉप करवाई।
तो डाइवर्सिटी ऑफ रिलीजन भी हो गया।
शबीना मुस्तफ़ा साहिबा इस स्कूल की फाउंडर हैं। तीन घंटे I spend that time with with the kids, और तीन घंटे की वर्कशॉप में जी पानी में पटाखे हो रहे हैं, स्लाइम बन रही है, and by the end of the workshop they asked me कि मिस आप वापस कब आएंगी, and I literally had tears in my eyes, and that's why I decided कि मैं वापस आकर यहाँ ये काम करूँ।
oh हाँ, मगर आपका असल मिशन क्या है, मकसद क्या है आपके इदारे का? ठीक है, education is one, but are you building scientists from Pakistan?
So so, ये एक बहुत बड़ी चीज़ है कि हाँ हमारे यहाँ ज़्यादा जो बच्चे हैं वो साइंस की तरफ नहीं जाते, तो कमी है साइंसदानों की। um, साइंसदान जो हैं वो टिपिकली ज़रूरी नहीं कि वो किसी you know doctor, engineer जो हमने सोचे हुए कन्वेंशनल um, वही शोबे होंगे। There are also marine biologist, there are also people who going to solve the problems that we are facing right now like climate change. So हम ये कहते हैं कि हम अगले इस वक्त के या अगले आने वाले वक्त के प्रॉब्लम सॉल्वर्स को नर्चर कर रहे हैं, जो साइंस का इस्तेमाल करके दुनिया के और पाकिस्तान के जो मसाइल हैं उनको सॉल्व करेंगे।
मगर ये भी तो है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग में मतलब एक सपोर्ट सिस्टम का इको भी होना चाहिए। अगर वो नहीं आपके पास है तो फिर वो प्रॉब्लम सॉल्विंग और मुश्किल होती जाएगी, उसे फंडिंग की भी ज़रूरत होगी, पैसा बे इंतहा चाहिए। क्या ये सही है?
ये सही है कि the government and other stakeholders need to start investing more in this.
hmm.
हम अपने बच्चों के फ्यूचर पे इन्वेस्ट नहीं कर रहे, तो ये बहुत ज़रूरी है।
और जो कौमें आगे जाती हैं वो तकरीबन 50 इयर्स ऑन अपने प्लान्स बनाती हैं और उन प्लान्स को लेके वो पॉलिसी बनाती हैं और वो फिर पॉलिसीज़ इंप्लीमेंट होती है और पॉलिसी टू पॉलिसी हर एक अगर गवर्नमेंट चेंज भी हो जाए तो पिछली पॉलिसी जो है अगर अच्छी है तो वो आगे उसी तरह अडेप्ट होती है। And I think that's a you know success story that's it और मेरा नहीं ख्याल इसमें कोई और मेजर साइंटिफिक फैक्ट होगा जो मैंने मिस किया होगा।
नहीं बिल्कुल और आपने बिल्कुल सही कहा कि ग्रेटर इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। छः परसेंट बजट जो है वो आप लगाएं तालीम पर। अगर आप आज ये फैसला करते हैं कि आप तालीम पे इन्वेस्ट करेंगे और उसमें यही आता है ना कि आप साइंस की एजुकेशन की क्वालिटी को होलिस्टिकली बेहतर करेंगे। उसका मतलब है कि गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर अच्छे मेयार के साइंस के टीचर्स होंगे जिनको ट्रेनिंग मिलेगी। um, ऐसे टीचर्स जो प्रॉपरली रिक्रूट होकर आएंगे जो साइंस के सब्जेक्ट्स के स्पेशलिस्ट होंगे। अभी जो गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर टीचर्स होते हैं ना तो उन्हें सपोर्ट मिलती है, वो ओवर बर्डनड हैं। कई कई गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर ऐसे टीचर्स ही नहीं है, असातिज़ा ही नहीं है जो साइंस पढ़ा सकें, वो इस्लामियात या सोशल स्टडीज़ के टीचर्स हैं।
साइंस पढ़ा सकें। मगर ये तो ये तो ये तो प्राइवेट स्कूल्स में भी होता है। मैंने ये देखा है कि सोशल स्टडीज़ की टीचर को कहा कह दिया जाता है कि प्लीज़ तुम साइंस भी पढ़ा दो, और वो ये कह रही होती है कि नहीं ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है, मैं साइंस नहीं पढ़ा सकती, प्लीज़ आप किसी बेहतर टीचर को जिसकी ये डिग्री है उसको बुलाएं।
जी।
मगर वो प्रेशराइज करते हैं प्राइवेट इदारे वाले भी कि नहीं नहीं आप भी पढ़ा दें। तो मेरा ख्याल है इस हद तक हमें ये जानना ज़रूरी है कि ये सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल्स का प्रॉब्लम नहीं है, ये प्राइवेट इदारों का भी यही मसला है। आपका जो इदारा है वो बहुत इंटरैक्टिव एंगेजमेंट करता है। It makes science fun. How important is that?
वो this comes back to your first question कि क्यों हमारे बच्चे या हमारे जो यंग लोग हैं वो साइंस से घबराते क्यों हैं, या क्यों हमें साइंस उतनी दिलचस्प नहीं लगती या मायने खेज़ नहीं लगती। और वो इसीलिए है कि बचपन से ही एक खौफ, एक इनएक्सेसिबल बना दिया जाता है साइंस को। तो जब आप खेल खेल के ज़रिए बच्चों को छोटी उम्र से ही साइंस सिखाते हैं, और साइंस क्या है, सवाल you know सवालों के जवाब ढूंढने का एक तरीका है, तहकीक का एक तरीका है, और सही मायनों में आप उन्हें तहकीक करना सिखाते हैं और साइंस एजुकेशन खेल के ज़रिए उन तक पहुंचाते हैं, तो फिर साइंस के साथ दोस्ती होती है।
एक एग्जाम्पल दो खेल के ज़रिए अगर मैंने कुछ करना है तो मुझे इसकी एक एग्जाम्पल बताओ।
फिर तो हमारे यहाँ ना एक हमारी बहुत प्यारी कैरेक्टर है, क्योंकि अब हम साइंस की किताबें भी बना रहे हैं, उसका नाम है गुलरुख। बारह साल की है। She likes to do science experiments wherever she goes, और उसकी सबसे फेवरेट जगह साइंस एक्सपेरिमेंट्स और तहकीक करने की है उसका किचन। अभी अब आपने थोड़ी देर पहले जिक्र किया था बेकिंग सोडा और विनेगर।
बेकिंग सोडा का, हाँ हाँ हाँ
सो you know एक हमारा एक्सपेरिमेंट है जो बच्चों को बड़ा पसंद है कि आप एक बॉटल के अंदर विनेगर डालें, बलून के अंदर आप बेकिंग सोडा एक या दो चम्मच डालें, put it on top of the bottle जिसके अंदर विनेगर है, and you will see the balloon inflating, वो बड़ा हो जाएगा, उसमें गैस एक बननी शुरू हो जाएगी।
ठीक है, हाँ हाँ, बलून भर, उसमें हवा भरनी भर, भरनी शुरू हो जाएगी,
और अगर आप ज़रा अभी गहरा सांस अंदर लें और सांस बाहर निकालें, ये जो गैस आपने बाहर निकाली है it's called carbon dioxide, और वही गैस बनेगी उस बॉटल में भी।
carbon dioxide,
And the interesting thing is कि आप अपने बच्चे या बच्ची को तहकीक करना सिखा सकते हैं बाय सेइंग कि अच्छा अगर इसमें मैंने विनेगर ज़्यादा डाला सिरका या बेकिंग सोडा कम डाला तो क्या हो सकता है।
तो फट भी सकता है बलून।
And that's something you can investigate as a mother, as a father, as a teacher.
बड़ी देर से मेरा बेटा ये कह रहा है कि एक ख़ास कैंडी आती है और कार्बोनेटेड ड्रिंक आता है जो कि आप डालें तो एकदम से वो मतलब गैस बनती है और वो बाहर की तरफ उड़ता है।
तो वो मैं नहीं कर रही, तो कोताही मेरी तरफ से है। एंड I think ये मैसेज देना बहुत ज़रूरी है कि जब हम डिले करते हैं ना लर्निंग की जितने भी एक्सरसाइजेज हैं, तो हमारा मसला है, बच्चों का नहीं है। बच्चे तो चाह रहे होते हैं कई दफ़ा सीखना, अब वो कितनी दफ़ा मुझे कहेगा और एक पॉइंट आएगा जब वो भूल जाएगा। Isn't that correct?
बच्चों के अंदर जो इनहेरेंटली क्यूरियोसिटी यानी तजस्सुस होता है, तो ऐसा नहीं है कि हम तजस्सुस पैदा कर रहे हैं, बच्चों में होता है, बड़े होते होते वो तजस्सुस मर जाता है। इसकी मैं आपको एक एग्जांपल दूंगी। अम, हमारे सामने एक दफ़ा एक क्लासरूम में थर्टी बच्चे थे और हमने उनसे पूछा कि अभी आपके दिमाग में क्या सवालात आ रहे हैं बताएं। तो जो ब्लैक बोर्ड था वो छोटा पड़ गया था। There were so many questions that you know they just kept asking us. और यही सवाल जब हमने एक ग्रुप के साथ किया जो बड़े थे, उनसे मुश्किल से कोई एक या दो सवाल जो है वो उनके मुंह से निकल रहे थे, वो भी सोच सोच के।
बिकॉज आप एक तरह से सोचने का आपका तर्ज मतलब वो एक अंदाज बन जाता है कि नहीं नहीं मैंने बॉक्स में रह के ही सोचना है। बाय द वे इस वक्त हमने बहुत मतलब मैंने तो मेकअप किया हुआ है, उसने थोड़ा किया हुआ है। मेकअप के पीछे भी बहुत सी साइंस होती है। मुसलसल उनका रिसर्च यूनिट जो होता है वो देख रहा होता है कि किस तरह का मेकअप यूज़ किया जाए जो कि स्किन के लिए बेहतर है, जो लॉन्ग टर्म है। अब मैग्नेटिक चीज़ें भी आ गई हैं, लेड फ्री चीज़ें भी आ गई हैं, only because of research and science in makeup. Am I right?
बिल्कुल। और आप जब ना सिर्फ वो लोग जो मेकअप बनाते हैं, आप जब घर पे मेकअप यूज़ कर रही हैं या कहीं पे भी, आज टीवी सेट पे भी, सबसे पहले लोग क्या करते हैं कि you know ingredients पढ़ते हैं ताकि उन्हें पता तो हो कि उस मेकअप के अंदर गया क्या है और उसका इफेक्ट क्या होगा।
मेरी स्किन पे लग क्या रहा है। हाँ हाँ,
प्लस अगर आपकी स्किन ऑयली है तो किस तरह का इंग्रेडिएंट जो है या किस तरह की प्रोडक्ट्स जो हैं, that's also science.
that is also science.
So you are actually using science without realizing, और फिर भी हम समझते हैं कि नहीं हमारा लेना देना नहीं, ये तो बड़ी मुश्किल होती है।
मैंने इसीलिए तो ये एग्जांपल दी कि मेरी ऑडियंस ये समझे कि आपका साइंस से ताल्लुक बहुत गहरा है। आप किचन में जाती हैं, मेकअप करती हैं, आप जो कपड़ा पहनती हैं, जो फैब्रिक यूज़ करती हैं, उस सब का रिसर्च एंड डेवलपमेंट से ताल्लुक है और हेंस साइंस से ताल्लुक है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि ऐसी कौन सी ख़वातीन साइंसदान हैं जिनका काम जो है आप समझती हैं कि बहुत रेलेवेंट है टू द वर्ल्ड?
तो बहुत बड़ी लिस्ट है मेरी, तो काफ़ी लंबी है, um, लेकिन मैं ख़ास तौर पे um, ज़िक्र करना चाहूँगी कुछ पाकिस्तानी साइंटिस्ट का, जैसे कि सारा कुरैशी साहिबा, वो बहुत इंस्पायरिंग लगती हैं मुझे। वो ऐसे जहाज़ बना रही हैं जो हमारी फ़िज़ा को पोल्यूट नहीं करेंगे, और ये काम उन्होंने अपने वालिद साहब के साथ शुरू किया।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं जानती हूँ उनके बारे में।
फिर नरगिस मवाल वाला हैं, फिर तस्नीम ज़हरा साहिबा हैं, वो पाकिस्तान की पहली खातून हैं जिन्होंने स्ट्रिंग थ्योरी के अंदर पीएचडी की। ये बड़ी एक नई किस्म की थ्योरी है, नई इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये भी साइंस की दुनिया में थोड़ा रीसेंट कॉन्सेप्ट है कि शायद हर चीज़ अगर उसे बहुत बारीकी से हर चीज़ के बिल्कुल छोटे से टुकड़े को देखा जाए तो उस टुकड़े के अंदर शायद वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग्स हैं। ये बहुत सिंपल।
जितनी मेरी अंडरस्टैंडिंग है स्ट्रिंग थ्योरी की मैं बता रही हूँ।
And all and also they're interconnected, the vibrations are interconnected.
मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं कहूँगी क्योंकि मुझे नहीं पता, लेकिन she is so amazing.
Okay, relevant obviously no I completely understand.
वो तस्नीम ज़हरा साहिबा से जब हमारी गुफ्तगू हुई तो यहाँ पाकिस्तान में ही पढ़ी हैं, एंड she said कि मुझे आर्ट्स और राइटिंग और ये सारी चीज़ें बड़ी फैसिनेट करती थी। She is an author and and she has an interest in so many things, not just science. तो you know ज़रूरी नहीं है कि अगर आप साइंस परस्यू कर रहे हैं तो आप आगे जाके कुछ और नहीं कर सकती हैं। ब्रिटिश काउंसिल की एक स्टडी आई थी कुछ साल पहले, जिसका मकसद ये था पता लगाना कि 16 साल की उम्र के बाद लड़कियां क्यों साइंस को आगे परस्यू नहीं करती पाकिस्तान में, और उसमें एक फैक्टर बहुत बड़ा है माँ बाप का या फैमिली का इन्फ्लुएंस, कि ये तासुर है कि भाई साइंस पढ़ेंगी तो इनकी आगे शादियां नहीं होंगी, करियर जो है वो बहुत पेचीदा होगा, मतलब किसी ना किसी तरह उनकी मैरिजेबिलिटी कम हो जाएगी।
ये तासुर ये तासुर होना, यानी कि अगर वो साइंसदान होगी तो उसका उसका रिश्ता नहीं आएगा।
हम्म।
वो फिर आ, क्योंकि एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है इन चीज़ों की। पेरेंट्स जो हैं वो एक ख़ास करियर देना चाहते हैं बेटियों को। ये भी देखा गया कि पेरेंट्स ये कहते हैं ये सब्जेक्ट चूज़ करो, ये सब्जेक्ट चूज़ ना करो।
मेरे ख्याल से ये इसीलिए फिर जो लोग इस मसले पे काम कर रहे हैं, चाहे वो पॉलिसी मेकर्स हैं, चाहे वो हमारे जैसे इदारे हैं या स्कूल्स हैं या असातिज़ा हैं, उन्हें ये समझना ज़रूरी है कि सिर्फ साइंटिफिक लिटरेसी बढ़ाने से आ, ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा कि और लड़कियां साइंस की के शोबों की तरफ आएँ। रवैया माँ बाप का, सोसाइटी का, ये बिहेवियरल चेंज, ये नॉर्म्स जो लड़कियों को पीछे रखते हैं, ये एक्चुअल बैरियर्स हैं।
बिहेवियरल चेंज
अगर कोई लड़की बहुत ज़्यादा बड़ा है, अगर कोई लड़की जो है फॉर एग्जांपल मैट्रिक में बहुत अच्छे नंबर भी ले लेती है साइंस में, तो ज़रूरी नहीं है कि कुछ साल बाद आप उसे किसी साइंस के प्रोफेशन में देखें।
और मीडिया का किरदार बहुत ज़्यादा है इसमें।
और उसकी वजह अक्सर औकात ये रवैयात होते हैं, ये नॉर्म्स हैं, ये जेंडर रोल्स हैं, ये स्टीरियोटिपिकल रोल्स।
मेरे फिजिक्स में मेरा ए आया था and I I could have been a physicist but I am not.
wow, physics मुझे इतनी मुश्किल लगती थी, अभी भी लगती है।
But मेरा नेचुरल एकदम से नैक था Physics में।
That's amazing.
अच्छा, एक और सवाल आपसे ये करना चाहूँगी कि आपके इदारे के थ्रू कोई भी लड़का या लड़की कौन सी महारत जो है ना वो उसके लिए आसान हो जाती है, कौन सी ऐसी स्किल देती हैं आप?
सबसे पहले तो हम बच्चों में इंटरेस्ट डेवलप करते हैं साइंस का, तो साइंस की के साथ दोस्ती करवाना ये। दूसरा क्रिटिकल थिंकिंग, कि उनमें ये एबिलिटी होनी चाहिए कि वो हर चीज़ के ऊपर सवाल उठाएं। ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपने बच्चों को ये तोहफ़ा, ये एबिलिटी दी है, तो फिर वो आगे जाकर ज़िंदगी में बहुत कामयाब होंगे।
मगर यहाँ पे क्या ये कहना ज़रूरी नहीं कि अगर वो सवाल उठा रहे हैं तो आप बच्चे को स्नब ना करें। अगर आपको जवाब नहीं आता तो गूगल इतनी मज़े की चीज़ है ना, मैं तो यही करती हूँ। मेरा बेटा बहुत मुश्किल सवाल पूछता है जिसका मुझे जवाब नहीं आता, मैं कहती हूँ एक मिनट देना, मैं पढ़ती हूँ उसके बारे में and then I go back, अपना जहन इस्तेमाल करके उसको जवाब देती हूँ।
तो तहकीक का अमल, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, चाहे वो घर में हो या चाहे हमारी किसी क्लास में हो, ये हम सिखाते हैं कि अच्छा अगर आपने um, सिर्फ you know दो चीज़ें मिक्स की हैं और देखा है कि गैस बन गई है, लेकिन अब आगे तहकीक की जा सकती है ये गैस कौन सी है, इस गैस से और क्या होता है या ये कम या ज़्यादा कैसे हो सकती है। तो वो तहकीक का अमल सिखाना, और अक्सर हमारी क्लासेस में भी जब बच्चे आते हैं ना तो उनको जब वो रिज़ल्ट, जो डिज़ायर्ड रिज़ल्ट वो चाह रहे होते हैं कि अच्छा जी गुब्बारा बहुत बड़ा हो जाए या पटाखा बच जाए, अगर वो नहीं हो तो वो एकदम से उदास हो जाते हैं।
वो नहीं अगर हो।
Then we have to tell them कि साइंस ऐसे काम नहीं करती। और ये हमें स्कूलों में और घरों में ज़्यादा बच्चों को इंकरेज करने की ज़रूरत है कि मुझे भी नहीं पता, आपको भी नहीं पता, या वो रिज़ल्ट नहीं आया जो हम सोच रहे थे, but that's normal, that's how science works, let's find out together. और वो तहकीक का अमल कई दिन, कई हफ्ते, कई महीने, कई साल भी चल सकता है।
बिल्कुल आप सही कह रही हैं। We really wish you well. अगर कोई जाते जाते छोटा सा मैसेज देना चाहें।
Um, मेरा मैसेज यही होगा कि um, आपके इर्द गिर्द जितने भी बच्चे हैं, बच्चियां हैं, उनके साथ गुफ्तगू करें साइंस के बारे में, घबराएं नहीं। अगर आपकी अपनी साइंस की फील्ड नहीं है या आपने साइंस जो है um, एक ख़ास एज तक पढ़ी और उसके बाद नहीं की, तो फिर भी घबराने की ज़रूरत नहीं। There are lot of resources online, हमारी भी बहुत सारी रिसोर्सेज हैं, अब किताबें भी आ रही हैं, कहानियाँ भी हमने साइंस की लिखी हैं, और भी बहुत सारी पाकिस्तान में रिसोर्सेज हैं जो कल्चरली रेलेवेंट है हमारे बच्चों के लिए। उनको लें, उनको घर पे भी एक्सप्लोर करें। और असातिज़ा से भी गुजारिश है कि ना घबराएं, अपने टाइम को इस्तेमाल करें जो भी आपके पास। I know teachers are overburdened, but still कोशिश करें कि अपने क्लासरूम में ही ये चीज़ें इनकलकेट करें ताकि बच्चों की साइंस के साथ दोस्ती हो सके।
इंटरेस्टिंग बनाएं उनको। बिल्कुल, बच्चों की साइंस के साथ दोस्ती हो और हमारी भी, मेरा ख्याल है एडल्ट्स की भी साइंस के साथ दोस्ती होनी बहुत ज़रूरी है। Thank you so much, it's always a pleasure talking to you Lala Rukh.
Thank you so much Rama for investing so much of your time and energy on conversations like these.
Always welcome. जी हाँ, अगले हफ्ते होगी फिर आपसे मुलाकात एक नए टॉपिक के साथ। सोशल मीडिया हैंडल्स हमारे इस वक्त स्क्रीन पे, हमें बताएं आप क्या देखना चाहते हैं। आज जैसे हमने साइंस कवर की, आगे आप किस तरह का एपिसोड देखना चाहेंगे। अगले हफ्ते होगी फिर मुलाकात। खुदा हाफिज़।